हेलो एंड नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस विशेष प्रोग्राम में। और ये एजुकेशन से रिलेटेड प्रोग्राम जैसे कि आप सभी जानते हैं और मुझे तो आप जानते ही होंगे, मैं हूं आपकी अपनी रीमा। और आज हमारी जो ये गाड़ी है ये आकर रुकी है फतेहपुर सीकरी के आगरा में। तो आज हम आए हैं श्री मरुबाई देवी कन्या इंटर कॉलेज दूरा फतेहपुर सीकरी आगरा में। और इस स्कूल का स्टैब्लिशमेंट जो हुआ वो हुआ है 2000 में। तो आइए अब हमारे जितने भी पैनलिस्ट हैं और जो गेस्ट हैं उनसे आपका इंट्रोडक्शन करवाती हूँ। सबसे पहले डॉक्टर श्री किशन जी, जो कि काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट हैं और हर बार हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ बहुत ही ज़ोरदार तरीके से बने हुए हैं और इनका मैं चाहूँगी आप लोग ज़ोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। इसके बाद जो हमारे अगले गेस्ट, अगले पैनलिस्ट हैं वो है अब्दुल जब्बार जी उर्फ भूरे सिंह जी, जो कि डायरेक्टर हैं श्री मरुबाई देवी कन्या इंटर कॉलेज दूरा के। तो इनका भी बच्चों जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। हमारे अगले गेस्ट, हमारे अगले पैनलिस्ट हैं ओम प्रकाश आर्य जी, जो कि प्रिंसिपल हैं जूनियर दूरा स्कूल के। तो एक बार जोरदार तालियों से इनका भी स्वागत कीजिए। अगले पैनलिस्ट जो हैं वो हैं जिग्नेश कुमार जी, जो कि असिस्टेंट टीचर हैं यूपीएस मंडी मिर्ज़ा खान स्कूल में। तो इनका भी स्वागत कीजिए। इसके बाद जो हमारे अगले पैनलिस्ट हैं, अगले गेस्ट हैं, वो हैं डॉक्टर सत्य प्रकाश वर्मा जी, जो कि इंग्लिश के लेक्चरर हैं, साथ ही साथ मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। तो इनका भी स्वागत कीजिए। इसके बाद हमारे अगले पैनलिस्ट हैं राजीव मित्तल जी, जो कि एजुकेशनल गाइड हैं। तो इनका स्वागत कीजिए जोरदार तालियों से। अगले पैनलिस्ट, अगले गेस्ट हमारे हैं रविंदर डागर जी, जो कि प्रिंसिपल हैं Shri Jaydev Singh memorial inter college Sonika Agra से। तो इनका स्वागत कीजिए। और आखिरी तो नहीं कहूँगी लेकिन सबसे स्पेशल हमारे गौरव जिंदल जी, जो कि प्रोफेशनल एडवाइज़र हैं, इनका ज़ोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। तो कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हमारे चहेते डॉक्टर श्री कृष्ण जी, जो कि काउंसलिंग साइकोलॉजिस्ट हैं और बहुत सारी बातों से आपका दिल जीतते हैं, स्पेशली बच्चों को बहुत अच्छे से गाइड करते हैं। तो मैं चाहूँगी दो शब्दों से वो इस कार्यक्रम की शुरुआत करें, तो इनका ज़ोरदार तालियों से स्वागत किया जाए।
जैसे कि हमने ये प्रोग्राम यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया, हमारा मेन उद्देश्य है कि पूरे भारत के कोने-कोने में हम एजुकेशन को लेके एक ऐसी मसाल जला के रखें कि हर बच्चा शिक्षित हो और वो शिक्षित हो अपने लेवल पे कि वो अपने आगे आने वाले भविष्य को उज्जवल बना सके। अगर आपको कहीं भी लगता है कि मुझे गाइडेंस की ज़रूरत है तो हमारा ये प्रोग्राम बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम है और रेगुलर इसमें बहुत सारे अलग-अलग फील्ड से एक्सपर्ट्स हमारे साथ आते हैं, डिस्कस करते हैं। ना आपके ही यहाँ का प्रोग्राम बल्कि बाकी जो प्रोग्राम्स होते रहे हैं उनको अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को जगह-जगह से कुछ ना कुछ नया सुनने को और देखने को मिलेगा। आज का प्रोग्राम हायर एजुकेशन के multiple platforms, skill education, vocational courses, सबको लगभग लगभग हम लोग कोशिश करेंगे कि उस एरिया को छुएँ और उस एरिया को और बेहतर तरीके से छूने के लिए आप लोगों के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। मल्टीपल प्लेटफॉर्म की बात अगर हम करते हैं तो सीधा-सीधा क्लियरेंस है, ट्वेल्थ क्लास के बाद आप रेगुलर एजुकेशन लें, डिस्टेंस एजुकेशन लें, ऑनलाइन एजुकेशन लें, आप किस मोड से पढ़ें कि आप अच्छा कैरियर बना सकें। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात आती है कि इन तीनों मोड में अंतर क्या है और अगर अंतर है तो इनमें बेहतर कौन सा है और बेहतर है तो क्यों है बेहतर। इन चीज़ों पे हम ज़रूर चर्चा करेंगे, आपके क्वेश्चंस आएंगे, हम उस पर ज़रूर डिटेल डिस्कशन करेंगे। स्किल एजुकेशन आप लोग समझते ही हैं कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में स्किल एजुकेशन 6 ऑनवर्ड स्टार्ट हो गया कि अगर आप स्कूल में पढ़ रहे हैं और आप किसी भी स्किल को सीखना चाहते हैं तो आपके स्कूल में आपकी क्लासेस लगती हैं और नियर बाई फील्ड विजिट आपका कराते हैं स्कूल वाले कि आप जाएं। सपोज करिए कि आपके आसपास कोई ब्यूटिशियन का आपका कोई वो है, सेंटर है, या आपका कटिंग टेलरिंग का है, फैशन डिज़ाइनिंग का है, या आपके कारपेंटर का है, या आपके IT hub है, कंप्यूटर से रिलेटेड है, तो इन सब फील्ड्स में वो लोग आप लोग जाके प्रैक्टिकली देख सकते हैं कि इस काम को करने में कितनी मेहनत लगती है और इसकी अर्निंग क्या है। और कहीं ना कहीं आप अपना एक निर्णय बना लेते हैं कि भाई मुझे लाइफ में कुछ ऐसा करना है, मैं बड़ा होके बड़ी होके मैं अपना स्टार्टअप करूं तो मैं इस बिजनेस को करूंगी, इसको मैं इजीली कर सकती हूँ। तो वो चीज़ें आप प्रैक्टिकली देखते हो तो इजी हो जाता है आप लोगों के लिए डिसीजन बनाना।
वोकेशनल कोर्सेज की बात अगर हम करते हैं तो वोकेशनल कोर्सेज भी फार बेटर है कि अगर आप बैचलर ऑफ वोकेशनल कोर्सेज की तरफ जाते हैं तो वो आपको कैसे बेनिफिशियल रहेगा, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। पर इन सब बातों के लिए मेरा आपसे अनुरोध यही रहेगा कि क्वेश्चंस आप ज़रूर पूछें कि आप किस तरीके का क्वेश्चन मन में लेके बैठे हैं कि जो अभी तक आपके लिए नया था लेकिन आप पूछ नहीं पा रहे थे और आज मौका मिला तो आप लोगों ने सबने ज़बरदस्त बमबारी कर दी कि आज हम छोड़ेंगे नहीं पैनलिस्ट को। ऐसा हम उम्मीद करते हैं कि आपके जितने भी क्वेश्चंस होंगे हम उनको शांतिपूर्वक तरीके से आप लोगों को शांत करेंगे, कि आपकी जिज्ञासा को शांत करेंगे, कि आप समझ पाएँ और उसकी जर्नी को भी समझ पाएँ कि हाँ, इस जर्नी को मैं इजीली कवर कर सकता हूँ, कर सकती हूँ और मैं अपना अच्छा कैरियर बना सकती हूँ। तो आप सभी पैनलिस्ट को ध्यान से सुने और उसके बाद जैसे ही आप लोगों के पास क्वेश्चनियर आता है तो आप क्वेश्चन जरूर पूछें।
तो अब हमारे अगले पैनलिस्ट हैं अब्दुल जब्बार जी, जो कि डायरेक्टर हैं इस स्कूल के। तो आइए अब उनका स्वागत कर लेते हैं और हम चाहते हैं कि वो भी कुछ शब्द हमारे बच्चों से बोलें।
बारहवीं करने के बाद आपके सामने बहुत सारे बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे। बारहवीं करने के बाद आप पैरामेडिकल में जा सकते हैं, ब्यूटिशियन में जा सकते हैं, आप लाइब्रेरियन में जा सकते हैं, मतलब जो भी आप करना चाहें कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल आपके सामने रख रहा हूँ। सपोज करिए कि आपने पैरामेडिकल में बैचलर ऑफ वोकेशनल एजुकेशन के नाम से, ऑप्टोमेट्री ऑफ टेक्निकल टेक्नोलॉजी के नाम से कोर्सेज होते हैं। ऑप्टोमेट्री का मतलब आँखों का जो इलाज होता है, चश्मे बनते हैं, वो वाला। आपने यदि उसमें एडमिशन लिया, वो कोर्स तीन साल का होगा, इक्विवेलेंट वो डिग्री तीन साल की होगी और ग्रेजुएशन के समकक्ष होगी, यानी वो बीए बीएससी के समकक्ष कहलाएगी। उसे करने के बाद जैसे आप फर्स्ट ईयर आपने कर लिया, फर्स्ट ईयर करने के बाद कभी-कभी क्या होता है, आदमी का मन रहता है जी मुझे नहीं करना है, तो एक साल का जब आपने एग्ज़ाम दिया और आपने वोकेशनल एजुकेशन का वो कोर्स पास कर लिया, तो कोई भी इंस्टीट्यूशन या यूनिवर्सिटी आपको डिप्लोमा के नाम से एक सर्टिफिकेट जारी कर देगी। आप यदि आगे स्टडी जारी नहीं रखना चाहते हैं तो वो एक साल का कोर्स जहां भी आपके काम आ रहा है आप उससे अपना काम कर सकते हैं। यदि आपका मन ये करता है कि मुझे दूसरी साल और फीस जमा करनी है, मैं इस कोर्स में दूसरी साल और पढ़ता हूँ, जब आप दूसरी साल भी पास कर जाएंगे यानी सेकेंड ईयर पास कर जाएंगे, तब आपको यूनिवर्सिटी एडवांस डिप्लोमा के नाम से एक सर्टिफिकेट जारी करेगी, जहां पर किसी भी नौकरी में यदि आपको दो साल के कोर्स की ज़रूरत है वो वहां काम करेगा। फिर आपका ऐसा मन है कि नहीं मुझे तीन साल का करना है, तो आप तीसरी साल की फीस जमा करेंगे। तीसरी साल की फीस जमा करने के बाद जब आप उसे पास कर लेंगे पढ़ के, उसके बाद में यूनिवर्सिटी आपको डिग्री सर्टिफिकेट जारी करेगी। डिग्री सर्टिफिकेट से आप क्या-क्या कर सकते हैं वो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। मानिए आपने ऑप्टोमेट्री का कोर्स किया, मैंने आपको आंखों के बारे में बताया था। उसको करने के बाद यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन अपना एक रजिस्ट्रेशन देगा, आप उससे अपनी प्राइवेट कोई दुकान खोल सकते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल आपको मिलेगा। दुकान खोल सकते हैं चश्मे बनाने की, चश्मे टेस्ट करने की, आंखें टेस्ट करने की। यदि आपको वो भी नहीं करना है तो उस लेवल की गवर्नमेंट की जो भी कोई जगह आती है नौकरी के लिए, उस डिग्री से आप वहाँ भी एलिजिबल हैं, आप वहाँ भी फॉर्म भर सकते हैं उस नौकरी के लिए। आपका मन ये करता है कि भाई मुझे न तो आंखों की दुकान खोलनी है, न मुझे इस मेडिकल फील्ड में गवर्नमेंट जॉब में जाना है, तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने दी है कि आप चाहें कि मुझे तो बीएड बीटीसी करनी है। जब तीन साल का आपने वोकेशनल कोर्स किया है तो आप सब कुछ छोड़ करके बीएड बीटीसी भी कर सकते हैं। कितनी बड़ी बात है, पहली बार शुरू हो रहा है, पहले नहीं था, पहले लोग इसे जानते नहीं थे। आपका मन ये करता है कि जी मुझे बीएड बीटीसी भी नहीं करनी है, मैं तो एनडीए या आईएएस पीसीएस करके आईएएस पीसीएस बनूंगा। आप उससे वो भी बन सकते हैं क्योंकि आप इक्विवेलेंट ग्रेजुएशन हैं। इतनी बड़ी अच्छे अच्छे कोर्स यूनिवर्सिटी जो चला रही हैं, और ख़ास तौर से मुझे दिया है subharti university Meerut ने, अभी मेरे पास परसों ही लेटर आया है, तो मैं बहुत बहुत आभारी हूँ इस टीम का कि आज ही ये प्रोग्राम रख दिया और दो दिन पहले मुझे ये लेटर मिला है। ये सारे कोर्सेज अभी आपके विद्यालय में शुरू हो जाएंगे और उसमें लिमिटेड सीटें दी गई हैं, केवल तीस सीट हमें दी हैं, तीस सीट हमें भरनी है। बाकायदा बच्चों को प्रैक्टिकल मिलेगा, जिस कोर्स से रिलेटेड बच्चा आएगा उसी हॉस्पिटल में उसे प्रैक्टिकल दिया जाएगा। उसके बाद वो बच्चा पढ़ेगा या क्लास पढ़ेगा, फिर एग्ज़ाम देगा और फिर उसके बाद सर्टिफिकेट हासिल करेगा। तो बहुत सी चीज़ें आपके पास हैं, यदि आप सरकारी नौकरी नहीं करना चाहते हैं तो आप अपना स्वयं रोजगार भी प्राप्त कर सकते हैं। बस इसी के साथ मैं अपनी बात को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत।
तो अभी हम अपने अगले पैनलिस्ट की तरफ चलते हैं और वो हैं ओम प्रकाश आर्य जी, जो कि प्रिंसिपल हैं जूनियर दूरा स्कूल के। तो आइए इनका स्वागत करते हैं।
भाषा के क्षेत्र में आज बहुत सारी संभावनाएँ हैं। जैसे हम प्रशासनिक सेवाओं में जाते ही हैं, भाषा के माध्यम से प्रशासनिक सेवाओं में भी जा सकते हैं। स्नातक, स्नातकोत्तर, शोध इत्यादि सभी विषय सभी यूनिवर्सिटियों में उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा इतिहासवेत्ता के रूप में भी हम इतिहास के अच्छे जानकार भाषा के माध्यम से बन सकते हैं। इसके अलावा आयुर्वेद में अब इस समय बहुत अच्छा आप लोगों के लिए स्कोप है, जिसमें आप आयुर्वेद की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और आयुर्वेद की बहुत सारी डिग्रियां, डिप्लोमा आप हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा भी भाषा के माध्यम से आप द्विभाषी के रूप में भी कार्य कर सकते हैं। जैसे आप किन्हीं दो भाषाओं का आप चयन करते हैं, एक हमारी मातृभाषा हिंदी है ही, आप इसके अतिरिक्त कोई अन्य भाषा भी पढ़ना चाहते हैं तो उसके माध्यम से आप दुभाषी के रूप में भी कार्य क्षेत्र में जा सकते हैं, जिसकी अपार संभावना है अब। इसके अलावा ज्योतिष है, जो आज के समय में काफ़ी अपना स्कोप लिए हुए है। इसके अलावा भी पुरातत्ववेत्ता के रूप में तमाम नए क्षेत्र खुलते जा रहे हैं, तो उसमें भी आप अपना योगदान दे सकते हैं। भाषा यदि आपका उचित ज्ञान रखते हैं आप भाषा का, तो उसमें आप काफ़ी प्रगति कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप जो है अगर भाषा को अपना विषय चयन करते हैं तो जिस भाषा का भी आप चयन करें उस भाषा में पूर्ण रूपेण पारंगत होने का प्रयास करें और उसके माध्यम से आज भी बहुत सारी आपको नौकरियां भी प्राप्त होंगी, आप अपना कार्य भी कर सकते हैं। व्यक्तिगत कवि के रूप में, लेखक के रूप में, समालोचक के रूप में और कहानीकार के रूप में, खंड काव्य, गीत काव्य इत्यादि के रूप में आप अपना योगदान दे सकते हैं।
तो इसके बाद अब मैं अगले पैनलिस्ट जो हमारे हैं वो हैं Jignesh Kumar ji, assistant teacher UPS Mandi Mirza Khan school से। उनका स्वागत भी करती हूं और साथ ही कहती हूं कि वो भी कुछ शब्दों से यहाँ बैठे बच्चों को और हमारे दर्शकों को रूबरू करवाएं।
IT, जिसकी फुल फॉर्म होती है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी।
इंफॉर्मेशन का युग है आज, और कहते हैं कि इंफॉर्मेशन इज़ वेल्थ, और इंफॉर्मेशन के क्षेत्र में हम जितना आगे जाएंगे उतना ही हम चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। यूँ तो ट्वेल्थ के बाद, अ, कुछ ग्रेजुएशन कोर्सेज होते हैं, जैसे कि BCA, bachelor of computer application, BSc computer science, जो कि कंप्यूटर साइंस से बीएससी की जाती है, बीटेक कंप्यूटर साइंस, इस तरह के परंपरागत कोर्सेज होते हैं। मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि दो तरीके के कोर्सेज होते हैं। एक ट्रेडिशनल कोर्सेज जैसे कि BA, BSc, BCom, MA, MCom, MSc, जो हम अब तक करते चले आ रहे हैं, और वहीं एक दूसरा सेगमेंट है वोकेशनल कोर्सेज का। वोकेशनल कोर्सेज की जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है व्यावसायिक शिक्षा, तकनीकी शिक्षा। इसे हम और ऐसे समझ सकते हैं कि कॉरपोरेट ओरिएंटेड शिक्षा, ग्लोबल मार्केट में ज़रूरत पड़ने वाली चीज़ों की शिक्षा, है ना। लेकिन फिर भी हमारे ट्रेडिशनल एजुकेशन आज भी आगे है। हम आगे बढ़ते हैं पहले ट्रेडिशनल एजुकेशन पे बी और ग्रेजुएशन के बाद कई सारे कोर्सेज होते हैं, जैसे कि MCA, MSc computer science, MSc IT और एमटेक वगैरह। इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण महत्व इतनी है कि मैं आपको एक उदाहरण से बताता हूँ कि बीटेक कंप्यूटर साइंस किए हुए एक छात्र जिनका नाम है सुंदर पिचाई, जो कि आज गूगल कंपनी के सीईओ हैं। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं उनकी वार्षिक सैलरी का, वो है तकरीबन 1800 करोड़ रुपए सालाना। जी हाँ, 1806 करोड़ 218 मिलियन डॉलर की एनुअल सैलरी है उनकी। और अब हम प-, बात करते हैं ये परंपरागत कोर्सों से हटके वोकेशनल कोर्सेज की तरफ। जब हम वोकेशनल कोर्स करते हैं तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, बीटेक कंप्यूटर साइंस करने के बाद भी जो कॉरपोरेट कंपनियां हैं वो उन लोगों को हायर करने के बाद भी छः महीने की ट्रेनिंग्स देते हैं और उसके बाद उन्हें अपने सिस्टम पे बिठाते हैं, उन्हें अपनी कार्यप्रणाली में लाते हैं। और जब आप वोकेशनल कोर्स करते हो तो आपको जो ग्लोबल मार्केट में जिस, अ, चीज़ की रिक्वायरमेंट है, जिस एजुकेशन की रिक्वायरमेंट है, वो एजुकेशन आपको डायरेक्ट दी जाती है छः महीने, एक साल, दो साल या बड़ी ही सीमित अवधि के कोर्सों को करके। आप उसमें कम फीस देते हो, आप उसमें कम समय लगाते हो और आप उससे अधिक व्यावसायिक शिक्षा ले सकते हो, आप उससे ग्लोबल मार्केट ओरिएंटेड शिक्षा ले सकते हो। इस तरह के तमाम कोर्स subharti university में भी उपलब्ध हैं और दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ में उपलब्ध हैं।
तो अगले जो हमारे गेस्ट हैं, हमारे पैनलिस्ट हैं, वो हैं डॉक्टर सत्यप्रकाश जी, डॉक्टर सत्यप्रकाश वर्मा, जो कि इंग्लिश लेक्चरर हैं, साथ ही साथ मोटिवेटर भी हैं। तो आइए इनका फिर से स्वागत करते हैं।
इंग्लिश लैंग्वेज हो मोस्टली, उसमें बहुत फील्ड बहुत लंबा है। आप चाहें तो इस फील्ड में अपना भविष्य संवार सकते हैं। भविष्य संवारने के लिए आप क्या करें? मोस्टली आप इंटर के बाद टेन प्लस टू करने के बाद इंग्लिश का चयन करते हैं। इंग्लिश तो बेसिकली आपकी आपकी नर्सरी से आप पढ़ते ही आ रहे हैं, लेकिन आप इंटर में इंग्लिश लेते हैं। बहुत से काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जो चेंज कर देते हैं, इंग्लिश की जगह कुछ और ले लेते हैं, लेकिन इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है जिसके माध्यम से आप अपना भविष्य संवार सकते हैं। और ग्रेजुएशन में इंग्लिश लेते हैं, उसके बाद आप टीचर के तौर पर पीजीटी, टीजीटी रिसर्च करके अपना भविष्य संवार सकते हैं। आप चाहें तो अपना एक लैंग्वेज कोर्स होता है बीए के बाद एक साल का, उस कोर्स को करने के बाद टूरिज्म में जा सकते हैं आप। आप एज अ ट्रांसलेटर बन सकते हैं। बाकी मोस्टली आप देखें मेडिकल लाइन हो, इंजीनियरिंग लाइन हो या और जितनी भी फील्ड हैं, इंग्लिश मोस्टली मोस्ट प्रोबेबली आप इंग्लिश से कहीं नहीं बच सकते। सबसे पहली और सबसे आखिरी बात मैं आपको बता दूं कि आप इसमें वोकेबलरी जो होती है वो अपनी बहुत अच्छी करिए, क्योंकि वोकेबलरी अगर आपने अच्छी नहीं करी अपनी, जो आपका शब्दकोश है वो बहुत अच्छा होना चाहिए और उसमें आप कितना पारंगत हो सकते हैं ये आप ये मानिए कि प्राइमरी लेवल से, जूनियर लेवल से अपने आप को मजबूत करते हुए चलें, जिससे आपको आगे दिक्कत ना हो, क्योंकि इंग्लिश का क्षेत्र बहुत बड़ा है और इसका कोई अंत नहीं है। समुद्र की गहराई का जिस तरीके से आप आकलन नहीं लगा सकते हैं, इस तरीके से लैंग्वेज कोई भी हो, मैं तो इंग्लिश की बात करूंगा, इंग्लिश का भी कोई एंड नहीं है।
हमारे जो अगले पैनलिस्ट हैं वो हैं राजीव मित्तल जी, जो कि एजुकेशनल गाइड हैं। तो आइए बच्चों इनसे सुनते हैं कि ये क्या आपको परामर्श देना चाहते हैं।
मैं आपको एक जो चीज़ बताना चाहता हूँ, इन सभी लोगों ने आपको एजुकेशन जो अच्छी अच्छी बातें बताई हैं, उन सबके पीछे अगर आपका रुचि है, रुचि से मतलब किसी भी कार्य में आपका इंटरेस्ट रहता है तो वो कार्य आपको परम तक लेके जाता है। और अगर किसी भी क्षेत्र में अगर रुचि नहीं है तो वो कार्य वहीं की वहीं समाप्त हो जाता है। आपका पढ़ने में इंटरेस्ट होगा तो पढ़ाई आपको अच्छे क्षेत्र में आगे लेके जाएगी, अगर अगर पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं होगा तो पढ़ाई आपकी वहीं पर ही समाप्त हो जाएगी। तो किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले हमें अपना उसमें रुचि कितनी है ये चीज़ जांचनी होती है। अगर आपकी रुचि उस कार्य क्षेत्र में अच्छी रहेगी तो वो कार्य आपको अपने परम तक जरूर पहुंचाएगा। ये केवल डिपेंड करता है कि आपकी रुचि उस क्षेत्र में कितनी है। अभी हाल में अर्जुन अवार्ड शीतल देवी जी को मिला है, उनके दोनों हाथ नहीं है, लेकिन धनुष में उन्होंने अपने एशियाड में ओलंपिक में गोल्ड मेडल सिल्वर मेडल प्राप्त किए। क्यों? क्योंकि उनकी रुचि थी उस क्षेत्र में और रुचि के ही कारण वो आज अपने परम तक पहुंच पाई।
आप कोई भी कार्य करिए जीवन में, सबसे पहले उस कार्य में आपकी रुचि होनी चाहिए। रुचि के माध्यम से ही वो कार्य आपको आपके परम तक पहुंचाएगा। तो मेरा आपसे केवल सभी बच्चों से यही निवेदन है कि किसी भी कार्य को शुरू करने से पहले जो भी आप बनना चाहते हैं जीवन में, उस बनने से पहले उस बनने की प्रक्रिया में अपना आप रुचि, इंटरेस्ट वो पैदा करें। अगर एक बार वो पैदा हो गया, कोई भी क्षेत्र हो, कैसा भी क्षेत्र हो, तो वो आपको आपके उद्देश्य तक जरूर पहुंचाएगा। तो आप कुछ भी बनना चाहें, डॉक्टर, इंजीनियर, आईएएस, पीसीएस, कुछ भी बनना चाहें, उससे पहले उस कार्य के लिए प्रार्थना कीजिए और रुचि पैदा कीजिए, और रुचि वही आपको आपके उद्देश्य तक पहुंचाएगी।
और अगले जो हमारे पैनलिस्ट हैं वो हैं रविंद्र डागर जी, जो कि प्रिंसिपल हैं Shri Jaydev Singh memorial inter college Soniga Agra से। तो आइए इनका भी स्वागत करते हैं और जानते हैं कि ये हमारे दर्शकों से, हमारे यहाँ बैठे बच्चों से क्या कहना चाहते हैं।
सबसे पहले जैसा कि मेरे पूर्वज विद्वानों ने बताया कि हमें इंटर के बाद क्या करना चाहिए, तो बात यहाँ के रुक जाती है। तो तरह तरह के कोर्सेज आ रहे हैं आजकल। तो मैं इंटर साइंस के साथ में जो बायोलॉजी रखते हैं बच्चे, तो उनके लिए बताना चाहूँगा कि बायोलॉजी में बहुत बड़ा फील्ड है। अगर जो बच्चा पढ़ने में, जैसा कि अभी मेरे से पूर्वज इन्होंने बताया कि जो पढ़ने में बच्चा मोस्ट ब्रिलियंट है, तो वो बायोलॉजी में एमबीबीएस के लिए जो आजकल नीट की परीक्षा चल रही है उसके लिए तैयारी कर सकता है। उसके बाद में जो बच्चे मध्यम वर्गीय हैं, यानी पढ़ने में उनकी रुचि थोड़ी कम है, उनके लिए बहुत सारे बी फार्मा कोर्सेज हैं और बहुत से पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, उनमें बच्चे अपना भविष्य तलाश सकते हैं। उनमें नर्सिंग कोर्सेज हैं, बीडीएस है, साइकोलॉजिस्ट है और डाइजेशनिस्ट है। यानी आजकल जो खेल कूद के प्रति अपना रुझान रखते हैं, उनके लिए क्या-क्या डाइट होनी चाहिए, उसमें बच्चे अपना कैरियर बना सकते हैं। तो इसके लिए अगर आपको कोई भी शंका है, उसके समाधान के लिए बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं और हम भी तैयार हैं उसके लिए। तो मैं सुभारती चैनल का धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने इस तरह के प्रोग्राम गांव-गांव जाकर के, विद्यालयों में जाकर के लगाएं, जिससे जो ग्रामीण क्षेत्र में बच्चे पिछड़े हुए हैं शिक्षा में, उनके उज्जवल भविष्य के लिए ये इस तरह के मोटिवेशन प्रोग्राम बहुत काम आते हैं।
अभी हमारे अगले पैनलिस्ट हैं गौरव जिंदल जी, जो कि प्रोफेशनल एडवाइज़र हैं। आइए अब इनसे सुनते हैं इनकी ज़ुबानी कि ये क्या कहना चाहते हैं।
मुझसे पहले भी आ, सारी जानकारी वैसे प्रोवाइड करा चुके हैं, फिर भी मैं बोलना चाहूँगा कि टेंथ प्लस टू करने के बाद स्टूडेंट्स क्या करता है कि साइंस साइड वाला साइंस के लिए जाता है, और भी कई सारे फील्ड हैं। तो स्पेशली प्रॉब्लम आती है कि आर्ट साइड वाला बेचारा क्या करे, स्टूडेंट सबसे ज़्यादा कि सर हम क्या कर सकते हैं। तो भी डॉक्टर साहब ने बताया कि लैंग्वेज बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन है बच्चों आपके लिए। लैंग्वेज से मेरा मतलब है कि आप समझ पा रहे होंगे इस समय इंडिया टूरिज्म हब बन रहा है स्लो स्लो, और भारत में ताजमहल तो वंडर है, पहला ही वंडर है, आप अच्छी तरीके से जानते होंगे। और अभी हाल ही में लक्षद्वीप आप देख पा रहे होंगे टीवी में आ रहा है ज़बरदस्त तरीके से। तो टूरिज्म से आप क्या कर सकते हो ट्वेल्थ के बाद बच्चों, मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ थोड़ी सी जानकारी कि वोकेशनल होता है टूरिज्म में, B A vocational in tourism होता है। आप चाहो तो तीन साल का ग्रेजुएशन कर सकते हो टूरिज्म में, और उसके बाद आप M B A in tourism भी कर सकते हो। और उसके बाद क्या होता है कि बड़े-बड़े होटल्स हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, टूरिज्म कंपनीज हैं, not only India but also abroad you can go, आप जा सकते हो वहाँ आराम से। एंड uh, आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। आगरा में भी मैं शायद जानता हूँ गवर्नमेंट एक, एक कॉलेज है I T H M, आप वहाँ जा सकते हैं, अपना करियर बना सकते हैं। एंड उसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म सर्च मार सकते हैं, उनके ऑनलाइन फॉर्म्स निकलते हैं। और उसके लिए बेहतर है, सर ने बताया था कि एक लैंग्वेज, लैंग्वेज का चुनाव बहुत ज़रूरी है। इंग्लिश, सर ने बोला इंग्लिश का चुनाव ज़रूरी है। मेरा आपसे स्पेशल एडवाइस है, अगर आप टूरिज्म का चुनाव करें तो साथ में एक लैंग्वेज, जैसे कि आप स्पेनिश कर सकते हो, आप जर्मन कर सकते हो, आप फ्रेंच कर सकते हो, क्योंकि अगर बाहर से टूरिस्ट इंडिया आएगा तो वो विदेशी होगा, अब उसे कैसे डील किया जाएगा स्टूडेंट्स, उसके लिए आपको उनकी भाषा आनी चाहिए। और ऐसे कई सारे इंस्टीट्यूशंस इंडिया के अंदर अब खुल चुके हैं जो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करा सकते हैं उन बच्चों के लिए जिनका इंटरेस्ट है टूरिज्म सेक्टर में या आउटसाइड सेक्टर में उनका थोड़ा सा है, उनका अगर इंटरेस्ट है तो वो जा सकते हैं।
डॉक्टर कृष्ण जी, मेरे मन में एक सवाल आ रहा है, जो बच्चे मल्टी टैलेंटेड होते हैं उनके साथ बड़ी ज़्यादा दुविधा होती है कि आखिर वो कौन सा करियर ऑप्ट करें, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा बताइए।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है और शायद बहुत सारे बच्चों के मन में भी होगा और आपने ये क्वेश्चन रखा। तो सबसे पहली बात मैं आपको यही कहूँगा कि हर एक बच्चा विभिन्न प्रतिभाओं का धनी होता है। आप इस चीज़ को माने कि हम वर्सेटाइल हैं, हमारे अंदर बहुत सारे गुण हैं और हम कुछ भी इस धरती पे जो हुआ है वो मनुष्य के द्वारा ही किया गया है। हम कुछ भी कर सकते हैं। अब यहाँ बात आती है कि हम बेहतर किसमें कर सकते हैं, विकल्प कौन सा चुनें, जिसके लिए मैंने अभी आप लोगों को बताया कि जब आप अपनी टेंथ स्टैंडर्ड पास आउट करते हैं तो एक साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है जिससे आपका एरिया ऑफ रिफ्लेक्शन आ जाता है कि इस एरिया में आप बेहतर कर सकते हैं, तो आप उसकी तरफ एक बार फोकस ज़रूर करें। दूसरा, अपने आप को एनालाइज करें कि आपने अपनी अभी तक की जर्नी में किस एरिया में बेहतरीन किया है। बेहतरीन मैं उसको नहीं मानता कि आपने सौ में से सौ नंबर लिए या सौ में से नब्बे नंबर लिए, और अगर आपके पास ने पास कोई ऐसा कंपटीशन आ गया, उस कंपटीशन में आपने जो मगअप किया था वो तो आप कर पाए, लेकिन उसकी जो डेप्थ थी उसके रिगार्डिंग आप कुछ भी नहीं कर पाए। तो आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट किस एरिया में आप करना चाहते हैं वो आपको अपने लेवल पे क्लियर करना होगा, ताकि आप उस चीज़ को अचीव कर सकें और बेहतर तरीके से कर सकें। आप एक चीज़ देखेंगे कि इंटरेस्ट आपका किसमें है, आप जल्दी से उस चीज़ को नहीं पकड़ पाते, लेकिन आप अगर आपका गेम्स का पीरियड होता है तो गेम्स के पीरियड में आप लोगों को जल्दी से कोई कमांड की नीड नहीं होती और आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। जिस गेम में आपकी रुचि है उस गेम में आप हंड्रेड परसेंट देते हैं। लेकिन अगर आपकी स्टडी की बात आती है तो वहाँ आपको कमांड की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहली बात है कि सेल्फ कमांडेड बने और बहुत अच्छे से आपको मैनेजमेंट आना चाहिए कि किस काम को कब और कैसे करना है। अपने निर्धारित विषय के साथ, अपनी रुचि के साथ, अपने टाइम टेबल के साथ आप अपना बेहतर विकल्प चुनते हुए अपना कैरियर गोल अचीव करेंगे।
तो हमारे यहाँ जितने भी पैनलिस्ट बैठे हैं सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शकों, आज आपने देखा कि पैनलिस्ट किस तरीके से उन्होंने बातें की और ये एपिसोड इसी तरीके से आगे भी चलता रहेगा। आप देखते रहिए इस विशेष कार्यक्रम को और मुझे दीजिए आज के लिए विदा। तब तक के लिए नमस्कार।
पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।